हेलो, इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के TODAY फंक्शन के बारे में, डे फंक्शन के बारे में, month फंक्शन के बारे में, year function के बारे में और DATE फंक्शन के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम TODAY फंक्शन को करेंगे। तो TODAY फंक्शन का यूज़ हम तब करते हैं जब हमें यहाँ पे करंट DATE देखनी होती है। तो इसको देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे TODAY, ये TODAY नीचे आ जाएगा। यहाँ पे टैब की प्रेस करेंगे, ये TODAY यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ब्रैकेट बंद है, ये देखो ब्रैकेट स्टार्ट और इसके बाद ब्रैकेट बंद है। यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद जब एंटर प्रेस करेंगे तो ये जो DATE है सिस्टम में चली हुई वो यहाँ पे आ जाएगी, करंट DATE यहाँ पे आ जाएगी। अगर करंट DATE देखनी हो तो हम TODAY फंक्शन के ज़रिए उसको देख सकते हैं। इसके बाद आ गया है DAY फंक्शन। तो यहाँ पे हम करेंगे DAY फंक्शन। DAY कैसे निकाला जाता है, जैसे ये DATE है यहाँ पे, इसमें DAY कैसे निकाला जाता है कि कौन सा DAY है, तो यहाँ पे DAY फंक्शन के ज़रिए हम यहाँ पे DAY निकालेंगे। यहाँ पे हम इक्वल टू लिखेंगे। इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे DAY, ये DAY नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद आगे यहाँ पे दिया गया है सीरियल नंबर। तो सीरियल नंबर जो है यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये जो DATE है निकाली हुई यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये ब्रैकेट बंद है तो हम यहाँ पे ब्रैकेट को बंद करेंगे। ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो जो यहाँ पे DAY है वो DAY यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो 24 यहाँ पे आ गया है। तो इस तरह से हम DAY फार्मूला के ज़रिए DAY को निकाल सकते हैं। इसके बाद आगे MONTH को निकालना है तो यहाँ पे MONTH फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे MONTH लिखेंगे। ये देखो MONTH ये नीचे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसके बाद आगे दिया गया है सीरियल नंबर। तो ये सीरियल नंबर ये है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, जो यहाँ पे DATE दी गई है यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे MONTH आ जाएगा। तो MONTH फंक्शन के ज़रिए हम यहाँ पे MONTH को निकाल सकते हैं। इसके बाद YEAR निकालना है तो यहाँ पे YEAR formula यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद हम यहाँ पे YEAR लिखेंगे। ये देखो YEAR यहाँ पे नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया।
डबल क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे सीरियल नंबर ये लिखेंगे, तो ये सीरियल नंबर ये है, ये जो DATE हमने निकाली हुई है यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ईयर जो है यहाँ पे निकल के आ जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पे हम DATE का DAY, MONTH और ईयर निकाल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ये जो DAY हमने निकाला, MONTH निकाला, ईयर निकाला, इसके हिसाब से यहाँ पे DATE निकालनी है तो यहाँ पे हम DATE फार्मूला यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे DATE लिखेंगे, ये DATE यहाँ पे DATE नीचे आ जाएगी, यहाँ पे डबल क्लिक किया। ये लिखने के बाद सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है ईयर, तो ईयर जो है हमने ये निकाला हुआ है, इस सेल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे कोमा लगा हुआ है, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है MONTH, तो MONTH पे क्लिक करेंगे, ये MONTH निकाला हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पे कोमा है, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे आगे DAY है तो DAY पे क्लिक करेंगे, ये DAY निकाला हुआ है, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे DATE निकल के आ जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पे हम DATE को निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने today function, day function, month function, year function और DATE फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।